अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock और ये है अदानी पावर का। हाई एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एट ऐसे stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जिन सभी ने लास्ट वीक अपने OLL TIME HIGH का BREAKOUT दिया है। उतना ही नहीं, आपको ये भी पता होना चाहिए कि निफ्टी ने भी अपने last week OLL TIME HIGH का BREAKOUT दिया है। मतलब क्या हुआ कि ये जो एट stock हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं वो पूरी तरह से मार्केट के ट्रेंड को फॉलो कर रहा है। और आपने कई बार सुना होगा कि फॉलो द ट्रेंड और ट्रेंड इज योर फ्रेंड। तो हमेशा मार्केट के डायरेक्शन में ट्रेड करने की कोशिश करिए, वेदर इट इज़ इंट्राडे और पोजिशनल। वैसे केसेस में क्या होगा, जो आपके जो रिटर्न्स होंगे ना वो काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होंगे और कभी भी मार्केट के अगेंस्ट ना जाए। अब बात करते हैं stock की। पहला stock है हमारे पास एस्टर डीएम हेल्थ केयर का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस stock को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है वीकली का। तो सबसे पहले हम लोग रीजन को फाइंड आउट करेंगे कि हमने इस stock को क्यों सेलेक्ट किया है। और यहाँ पर मैं एक सिंपल सा पैटर्न ड्रॉ करने जा रहा हूँ। याद रखिएगा मैं किसी भी इंडिकेटर या ऑसिलेटर का इस्तेमाल नहीं करता, सिंपल Price Action जो कि आपको काफ़ी आसानी से समझ में आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो stock था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से चैनल में ट्रेड कर रहा था, बट लास्ट वीक हमें इसका एक BREAKOUT देखने को मिल रहा है। तो पहला रीजन इस stock को जो सिलेक्ट करने का है वो है चैनल पैटर्न का BREAKOUT. उतना ही नहीं, आप ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल वीक के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। Again it is probability not guarantee. अब मैं चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करता हूँ और ये देखता हूँ कि ये कंपनी कब लिस्ट हुई थी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये कंपनी जो लिस्ट हुई है समवेयर इन 2018 एंड इसका जो OLL TIME HIGH था वो समवेयर अराउंड 370 के आसपास था, जिसका हमें BREAKOUT होते हुए दिखा है लास्ट वीक में। तो सेकंड रीजन इस stock को जो सिलेक्ट करने का है वो है OLL TIME HIGH का BREAKOUT. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 425 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो देखिए स्टॉप लॉस हम लोग एक ऐसी जगह पर रखते हैं ना जहां से प्राइस एक रिवर्सल दिखाता है। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं प्राइस कई वीक से इस लेवल को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा था बट इसे ब्रेक नहीं कर पाया। दैट मीन्स कि यहाँ पर हमें एक बाइंग देखने को मिल रही है और you can also say that buyers are available at that level. तो ये लेवल आ रहा है 325 रुपीज़ क्लोजिंग बेसिस पर। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock और ये है अदानी पावर का, काफ़ी popular stock. Time frame same है, सबका वीकली ही रहेगा। एक सिंपल सा यहाँ पर हम लोग पैटर्न को ड्रॉ करने जा रहे हैं।
और इसे हम लोग कहते हैं राउंड बॉटम पैटर्न, जिसका हमें breakout होते हुए दिखा है लास्ट वीक में। तो पहला रीजन इस stock को जो सिलेक्ट करने का है वो है राउंड बॉटम पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप ये भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल वीक के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी support कर रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करता हूँ और ये देखता हूँ कि कंपनी कब लिस्ट हुई थी। तो ये कंपनी जो लिस्ट हुई है समवेयर इन 2009 एंड इसका जो OLL TIME HIGH था वो समवेयर अराउंड 420 रुपीज़ के आसपास था एंड हमें इसका भी breakout होते हुए दिखा है लास्ट वीक में। तो सेकंड रीजन इस stock को जो सिलेक्ट करने का है वो है OLL TIME HIGH का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 475 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है three eighty five rupees closing basis पर। एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर कोई भी stock अपने OLL TIME HIGH पर ट्रेड कर रहा है तो अप साइड में हमारे पास कोई भी Resistance नहीं है और you can also say that कि अप साइड में हमारे पास कोई भी रिवर्सल जोन नहीं है। तो ऐसे केसेज में stock कितना भी ऊपर जा सकता है। तो इन केसेज में हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुँह पर हम लोग पार्शियल प्रॉफिट को बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास हंड्रेड क्वान्टिटी है और stock जो है वो टेन परसेंट का मूव दिखाता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर है कि मैं फाइव क्वांटिटी बुक करूँ या टेन क्वांटिटी बुक करूँ, और ये भी डिपेंड करेगा कि मैंने इस पर अपना कितना कैपिटल डिप्लॉयड किया है। तो ये पूरी तरह से आपके रिस्क मैनेजमेंट के बेसिस पर होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट stock की, और ये है रेडिको का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। एक सिंपल सा Trend Line. अगर आपको Trend Line ड्रॉ करना नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, जब भी आपको टाइम मिले आप उसे जाके देख सकते हैं। आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि इस stock ने एक kind of cup and handle pattern बना रखा था एंड लास्ट वीक हमें इसका एक breakout देखने को मिल रहा है। तो पहला रीजन इस stock को जो सिलेक्ट करने का है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का breakout. अब हम लोग चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये देखेंगे कि ये कंपनी कब लिस्ट हुई थी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी समवेयर इन 1995 एंड इसका जो OLL TIME HIGH था वो समवेयर अराउंड 1430 के आसपास था, जिसका हमें breakout होते हुए दिखा है लास्ट वीक में। तो सेकंड रीजन इस stock को जो सिलेक्ट करने का है वो है OLL TIME HIGH का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 1600 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है one three seven five rupees closing basis पर। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock, और ये है साइएंट लिमिटेड का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर एक सिंपल लाइन एंड एक पैटर्न जिसे हम लोग पोल एंड फ्लैग कहते हैं। उतना ही नहीं, इस पैटर्न को रैली बेस रैली भी कहा जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं एक रैली आया, फिर उसके बाद stock कई समय तक कंसोलिडेट किया एंड फिर अगेन यहाँ पर एक रैली आने की प्रोबेबिलिटी हमें दिख रही है। तो इसे हम लोग कहते हैं आर बी R that is rally base rally. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस stock ने एक kind of pole and flag pattern बना रखा था एंड लास्ट वीक हमें इसका एक breakout देखने को मिल रहा है। तो इस stock को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है पोल एंड फ्लैग पैटर्न का breakout. अब हम लोग क्या करेंगे, चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये देखेंगे कि ये कंपनी कब लिस्ट हुई थी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो कंपनी लिस्ट हुई थी समवेयर इन 2014 एंड इसका जो OLL TIME HIGH था वो था समवेयर अराउंड 1950 के आसपास एंड हमें इसका भी breakout होते हुए दिखा है। तो सेकंड रीजन इस stock को जो सेलेक्ट करने का है वो है OLL TIME HIGH का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 2025 का अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है 1750 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock और ये है ओरिएंट होटल का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। एक सिंपल सा पैटर्न जिसे हम लोग चैनल पैटर्न कहते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो stock था काफ़ी लंबे समय से इस चैनल में ट्रेड कर रहा था एंड लास्ट वीक हमें इसका एक breakout देखने को मिल रहा है। तो पहला रीजन इस stock को जो सिलेक्ट करने का है वो है चैनल पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल वीक के कंपेरिजन में कई गुना जाता है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब हम लोग चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये देखेंगे कि ये कंपनी कब लिस्ट हुई थी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी समवेयर इन 1999 एंड इसका जो OLL TIME HIGH था वो था समवेयर अराउंड 110 रुपीज़ के आसपास, जिसका हमें breakout होते हुए दिखा है लास्ट वीक। तो सेकेंड रीजन इस stock को जो सिलेक्ट करने का है वो है OLL TIME HIGH का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 120 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस आएगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है ninety five rupees closing basis पर। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock और ये है डाटामेटिक्स का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे और आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि इस stock ने एक काइंड ऑफ बॉक्स पैटर्न बना रखा था। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो stock था काफ़ी लंबे समय से छोटे से जोन में कंसोलिडेट कर रहा था, जिसे हम लोग बॉक्स पैटर्न या कंसोलिडेशन जोन कहते हैं। एंड लास्ट वीक हमें इसका एक breakout देखने को मिल रहा है। तो आप यहाँ पर कह सकते हैं कि कंसोलिडेशन जोन का breakout और बॉक्स पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल वीक के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब क्या करते हैं हम लोग, चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करते हैं और ये देखेंगे कि ये कंपनी कब लिस्ट हुई थी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन 2004 एंड इसका जो OLL TIME HIGH था वो समवेयर अराउंड 700 के आसपास था, जिसका हमें breakout होते हुए दिखा है लास्ट वीक में। तो सेकंड रीजन इस stock को जो सिलेक्ट करने का है वो है OLL TIME HIGH का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की।
तो अगर ये stock 760 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है five sixty five rupees closing basis पर। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock और ये है मैक्स हेल्थ का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो stock था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से जोन में ट्रेड कर रहा था, जिसे हम लोग कंसोलिडेशन जोन या बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड इसका हमें breakout होते हुए दिखा है लास्ट वीक में। तो पहला रीजन इस stock को जो सेलेक्ट करने का है वो है बॉक्स पैटर्न का breakout. अब हम लोग चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये देखेंगे कि कंपनी कब लिस्ट हुई थी। तो ये कंपनी लिस्ट हुई थी समवेयर इन 2020 में एंड इसका जो OLL TIME HIGH था वो था समवेयर अराउंड 625 के आसपास। दैट मीन्स कि सेकंड रीजन इस stock को जो सेलेक्ट करने का है वो है OLL TIME HIGH का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 670 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है five fifty rupees closing basis पर। अब आइए देखते हैं इसका लास्ट stock और ये है श्रद्धा का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। एक सिंपल सा पैटर्न, जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो stock था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से जोन में ट्रेड कर रहा था, जिसे हम लोग बॉक्स पैटर्न या कंसोलिडेशन जोन कहते हैं। एंड लास्ट वीक हमें इसका एक breakout देखने को मिल रहा है। तो आप यहाँ पर कह सकते हैं कि कंसोलिडेशन जोन या बॉक्स पैटर्न का हमें breakout देखने को मिला है। उतना ही नहीं, आप ये भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल वीक के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी समवेयर इन 2020 एंड इसका जो OLL TIME HIGH था वो था समवेयर अराउंड 63 रुपीज़ के आसपास, जिसका हमें breakout देखने को मिला है लास्ट वीक में। तो सेकंड रीजन इस stock को जो सेलेक्ट करने का है वो है OLL TIME HIGH का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 73 रुपीज़ के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है forty four rupees closing basis पर। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.